हेलो नमस्कार। अगर हम Krrish 4 मूवी की बात करूं तो Krrish 4 मूवी हमारे सामने कुछ बड़े लुक में यानी कि रिलीज तो हो रही, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे एक्टर्स को इनमें एंट्री दी जा रही है जिनकी शायद हम उम्मीद भी नहीं कर सकते थे। लेकिन जैसे कि आप लोग जानते हैं, टाइगर श्रॉफ को अगर Krrish 4 जैसी मूवी में एंट्री दे दी जा रही है तो यहाँ पर मूवी की पूरी तरह से माँ बहन होते हुए नजर आ सकती है, क्योंकि टाइगर श्रॉफ एक ऐसे हीरो हैं जो कि अगर इनकी फीस की बात की जाए तो फीस का लेवल बहुत ही बड़ा है, लेकिन एक्टिंग का लेवल बात की जाए तो एक्ट्रेस लेवल बहुत ही जीरो है। लेकिन इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है एक्ट्रेस लेवल जीरो हो या फिर बेहतरीन हो, लेकिन मूवी अच्छी कमाई करते हुए नजर आए और अच्छी एक्टिंग्स करते हुए नजर आए। ऋतिक रोशन यहाँ पर टाइम टेबल में जा सकते हैं, ये चीज़ तो हमें पूरी तरह से रिवील कर दिया गया है। आ, अगर टाइम टेबल में ऋतिक रोशन चले गए तो यहाँ पर टाइगर श्रॉफ एंड जादू जो माया है, ये तीन एक्टर्स होंगे जो कि यहाँ की कमान संभालते हुए नजर आएंगे। पूरी तरह से मूवी को हॉलीवुड स्टाइल में उतारने की कोशिश की जा रही है और हॉलीवुड में मूवी को उतारने की बस वजह यही है कि मूवी को अच्छे लेवल में उतारने के लिए कभी भी 800 करोड़ का अमाउंट मायने नहीं रखता है। 800 करोड़ का अमाउंट मायने नहीं रखता है। इस चीज़ हम इसलिए कह रहे हैं कि शायद राकेश रोशन ने इसका मूवी का अमाउंट जो है 800 करोड़ के आसपास रिवील किया है कि 800 करोड़ इस मूवी में लगभग लगाए जाएंगे और हॉलीवुड स्टाइल में पूरी तरह से मूवी को निकाला जाएगा। राजनीतिक मुद्दों पर बनने के लिए अभी कोई मूवी रही नहीं, जो कि हमारी इंडिया में तो राजनीतिक मुद्दों पर बनाने के लिए मूवी पूरी तरह से फेमस होती थी, लेकिन अभी आप राजनीतिक मुद्दों पर मूवियाँ ज़्यादा नहीं बना सकते। जैसे कि आप लोग जानते हैं, 6 से 7 साल पीछे चले जाएंगे और उसके पीछे जितना भी जाएंगे उतना ज़्यादा आप लोगों को ओनली राजनीतिक मुद्दे पर ही मूवियाँ मिल जाएंगी। अगर बात जी की जाए हिंदी सिनेमा की, तो हिंदी सिनेमा हमेशा भागते जा रहा है, यानी कि हॉलीवुड स्टाइल में थोड़ा खींचते जा रहा है और उससे कहीं आगे है साउथ सिनेमा। साउथ सिनेमा कुछ उनसे भी बेहतरीन करने की कोशिश करता है, लेकिन साउथ सिनेमा की एक चीज़ खास चीज़ है, साउथ सिनेमा आजकल जो मूवियाँ दे रहा है यहाँ पर हमें यानी कि वो यानी कि अपने भगवान को भी यानी कि हिंदी गॉड्स को भी कुछ बेहतरीन लेवल से बहुत अच्छे से दिखाने की कोशिश करता है, जो कि हमें वो चीज़ बहुत ही अच्छी भी लगती है और उस चीज़ को हम बहुत ही अच्छे से एक्सेप्ट भी करते हुए नजर आते हैं। हम ये चीज़ जरूर कहेंगे, साउथ सिनेमा जो है हिंदी सिनेमा से कई गुना आगे है और कई, अ, फ्यूचर्स आगे है, काफ़ी बेहतरीन भी है, इसलिए हम साउथ सिनेमा से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी होते हैं और साउथ सिनेमा दिल से सल्यूट भी करते हैं। हमेशा हिंदी सिनेमा को पीछे छोड़ने वाला साउथ सिनेमा बन चुका है। बेशक लोगों की नज़रों में जो एक्टर्स हैं उनकी नज़रों में थोड़ा सा डिफरेंस ज़रूर रहा हो, लेकिन आज फैंस फॉलोइंग की बात करूं तो सा-, साउथ सिनेमा के फैंस ज़्यादा हैं और हिंदी सिनेमा के आप लोगों को कहीं ना कहीं फैंस कम देखने को मिल जाएंगे। लेकिन साउथ सिनेमा जो भी है और हिंदी सिनेमा जो भी, हमें उससे मतलब नहीं। Krrish 4 मूवी हमारे सामने बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएगी। मिलते हैं फिलहाल अगले वीडियो में। आप लोगों की क्या राय है टाइगर श्रॉफ के जरिए, हमें जरूर बताइएगा।